नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में adani wilmar स्टॉक को डिस्कस करेंगे। कल इसके क्वार्टरली नंबर्स आए तो नंबर्स को थोड़ा देखें और आगे के ट्रेंड को समझे। इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन कर लेंगे। डिस्क्लेमर बता दूं, ऑलरेडी हमने इस स्टॉक के 11,000 शेयर खरीद रखे हैं, तो ये चीज़ मैं आपको ऑलरेडी शेयर कर दिया हूँ। अब क्वार्टरली नंबर्स में जो रेवेन्यू रहे वो क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पर भी बढ़ते हुए दिखे और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे थोड़े नंबर्स डाउन रहे और profit year on year basis पे यहाँ देखेंगे तो 60% बढ़ता हुआ दिखा। क्वार्टर क्वार्टर बेसिस पे थोड़े वीक रहे, क्यों? क्योंकि अदर इनकम में तो ठीक ठाक दिखा है, लेकिन जो रेवेन्यू देखेंगे वो बढ़ता हुआ दिखा, लेकिन जो ओपीएम है, जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है, वो थोड़ा नंबर्स देखेंगे वन परसेंट डाउन रहे, जिसके कारण प्रॉफिटेबिलिटी जो है लगभग 40 करोड़ के आसपास का जो प्रॉफिटेबिलिटी रहा वो थोड़ा डाउन रहा है। इसके अलावे यहाँ देखेंगे तो कंपनी के अंदर जो एफआई है वो एज एज it is है, थोड़े एफआई के पोजीशन बढ़े हैं, प्रमोटर एज it is है, डीआईज ने भी होल्डिंग्स बढ़ाए हैं और पब्लिक की थोड़ी बहुत होल्डिंग घटी है। और मुझे लगता है कि ये इस समय जो कंपनी ने जो कैपेक्स करा है, यहाँ देखेंगे जो कैपेक्स है वो लगभग डबल हुआ है, कंपनी के डेट लगभग नेग्लिजिबल हैं कंपैरेटिवली रिजर्व के। और एमडी ने कहा है कि अगले तीन साल में हम एक मिलियन डायरेक्ट आउटलेट खोल देंगे, जो कि एक बहुत बड़ी बात है। और एफएमसीजी फूड सेगमेंट के कंट्रीब्यूशन को 40% करेगी, जिसके कारण जो कंपनी का ओपीएम इस समय 4% दिख रहा है, ये आपको 12 टू 15% तक भी दिख सकते हैं। यानी जो प्रॉफिट 100 और 200 करोड़ दिख रहा है, वो प्रॉफिट आपको 1200 करोड़ टू 1500 करोड़ तक के भी दिख सकते हैं। यहाँ डिलीवरी ठीक ठाक दिख रही है। टेक्निकल ट्रेंड देखेंगे तो टेक्निकल ट्रेंड स्ट्रांग दिख रहा है कंपैरेटिवली सेक्टर का, और आज का वॉल्यूम लगभग 20 लाख। और यहाँ देखेंगे थोड़ा बहुत ये लोअर लेवल के जितने भी बायर थे यहाँ प्रॉफिट बुकिंग आई, लेकिन ऑलरेडी ये रेजिस्टेंस ब्रेकआउट है, हो सकता है थोड़ा रिटेस्ट करे और उसके बाद ट्रेंड कंटिन्यू करे। हमने कल भी कहा था कि 420 मिनिमम और मैक्सिमम 700 प्लस तक के लेवल नेक्स्ट वन ईयर में एक्सपेक्ट किया जा सकता है। 320 जब तक ब्रेकडाउन नहीं करे बिल्कुल स्टॉक वीक नहीं है, बाय ऑन डिप्स के अपॉर्चुनिटी को ही देखना चाहिए।